अलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बलाड और बस्टा क्रक्स यह मूवी एकस्प्लेंड करने वाला हूँ यह मूवी एक वेस्टन है जब यह आप वेस्टन सुनते हो तो आपको लगता है कि काउब बोईज गन शुटिंग इस तरह के मूवी होंगी पर इस मूवी में अलग-अलग सिक्स स्टोरी लाइन से उस पिरेड में जो वेस्टन सोते थे उस पिरेड में हमें यह सब दिखाया गया है हमें western का एक flavor भी इस movie मिलेगा पर generally six stories अलग-अलग stories हमें इस movie में दिखाई गई है ये general movie एक death के बारे में है अलग-अलग kiss से death के हमें सुनाए गए है और इस से हमें death के गहराई समझाने की कोशिश इस movie के creator करते है इस movie के IMD rating 7.1 है और बड़ी अच्छी movie ये बनी है तो चलिए मैं आपको explain करता हूँ तो इस movie के first storyline आती है इस story में Buster's Krug ये एक man character है ये घोड़े पर गीत काता हुआ चलता हुआ दिखता है ये गीत काते-गाते मांटरस में जा रहा होता है फिर हमसे बात करता है ये मेरा नाम तुमने सुनाओगा उस पर एक county होती है Buster's Krug उसका नाम होता है और उसे गाना-गाने वाला भी कुछ लोग कहते है उस पर एक बड़ी bounty होती है अगर आपको bounty नहीं पता होगी तुमें आपको बता देता हो ये एक इनाम की तरह होता है पुराने समय में अगर पूलिस को किसी को पकड़ना होता है तो bounty वो रख देते थे जिस आदमी वर bounty रखी होती है तो जिन्दा या मुर्दा किसी भी तरीके से उसे अगर कोई लेकर आए तो उसे वो इनाम दे दिया जाता है तो ये bounty बस्टर्स क्रक्स पर होती है पर हमें जो ये character दिखाये का है ये careless type होता है ये फिर गीत गाता गाता चलता है और फिर हमें कहता है कि मैं हमेशा गीत गाता रहता हूँ मेरी जो खोड़ा है उसे भी आच्छा लगता है जब मैं गीत गाता हूँ और हमारा सवर अच्छे से गुजर जाता है फिर हमें कहता है कि यही कही एक restaurant है जहां जाकर मैं पत्तो की game खेल सकता हूँ रोज restaurant में जाता है ये restaurant जैसा हमें expected वैसा नहीं होता है एक छोटा सा एक ही घर होता है वहाँ ये बार होता है जब वह वहाँ जाता है तो बारे टेंडर से बोलता है कि क्या मुझे विस्की मिलेगी बारे टेंडर बोलता है कि इस state में विस्की allowed नहीं है फिर बस्टा स्क्रग देखता है कि वहाँ जो लोग होते विस्की पी रहे होते है तो पुछता है कि ये लोग क्या पी रहे है बारे टेंटरों से बोलता है कि हम विस्की किसी को भी सर्व नहीं करते जो आउटलाज होते हैं उन्हें हम सर्व कहते है बस्टर क्रग की बोलता है कि मैं भी क्रिमिनल हूँ, मैं भी आउटलाग ही हूँ तुम मुझे सव कर सकते हो पर फिर उसे सव नहीं कर रहे होते जो आदमी होते हैं उन्हें भी उसके साथ विस्की नहीं पीने होती जो सब लोग बेटे होते हैं उसमें से एक बोलता है कि तुम जैसे लोगों के साथ मैं विस्की नहीं पीता Wester Krug बोलता है कि तुम मुझे judge कर रहे हो तुम में जैसे judge नहीं कर सकते Wester Krug के कपड़ा वेगरा सब अच्छे होते है तो इस वज़े से वो लोग उसके साथ विस्की वेगरा नहीं पिना चाते है वो connect नहीं हो पाएंगे तो इसलिए अब वो उसके साथ विस्की नी भी रहे बस्टर करक फिर भी उन्हें इंसिस्ट करता है वो बहुत ही pursuing होता है पर फिर भी वो मानने रहे होते उनका जो boss होता है वो खड़ा हो जाता है वो अपनी gun पर राद रखता है जैसे हमें western film से पता है कि हमेशा दो लोग खड़े हो जाते है और उनमें fight होती है जो आदमी first gun निकाल कर दूसरे आदमी को मार देगा वो जीच जाता है तो बस्टर करक भी अपनी gun निकाल लेता है और उसको मार देता है उसके साथ और तीन लोग होते है तीनों लोगों को भी बस्टर करक मार देता है जो bartender होता है वो भी gun निकालने के कोशिशंकरता है उससे पहले बस्टर करक इसे मार देता है फिर वो वहाँ से निकलता है और एक टाउन में आता है उसके लिए ये टाउन न्यू होता है वहाँ फिर वो एक बार को देखता है जब वहाँ आ जाता है बहुत सारे लोग वहाँ होते हैं वहाँ जाने के बाद डोर पर उसे रोक लिया जाता है वहाँ का गार्ड उसे कहता है कि हम यहां गंस वो करा कुछ भी आलाओड नहीं करते हैं बस्टर के पास बहुत सारी गंस होती है वो सब वो उससे निकाल कर दे देता है उसे कार्ड्स का ग्रेम प्ले करना है तो कुछ लोग ये गेम खेलरी रहे होते हैं इस टेवल पर चार लोग होते हैं गेम खेल रहे है तो इसमें से एक आदमी अपने कार्ड्स देखता है और इस गेम से आउट हो जाता है बस्टर को को ये देखकर अच्छा लगता है कि बहुत अच्छे टाइम पर ये निकल गया है तो इस गेम पर वो आकर बेट जाता है वो उनसे पर्मिशन लेता है तो वो बोलते है कि जो हैंड वो आदमी छोड़ कर चला गया है वो अगर खेलने के तुम रेडी हो तो तुम खेल सकते हो बस्टर जब ये कार्ड्स देखता है तो इससे वो पीच हट जाता है उसे ये हैंड नहीं खेलना होता इन सब लोगों में एक आदमी होता है वो बोलता है कि अब तुमने कार्ड्स देख ली है तुमें ये खेलना ही पड़ेगा बस्टर बोलता है कि तुम मुझे जबरदस्ते नहीं कर सकते बस्टर करक फिर अपने आपको इंट्रिश कराता है वो आदमी उसे जानता है और फिर गन निकाल लेता है बस्टर कहता है कि इस डोर में तुम एक गन लाना अलावड नहीं है तुमने इस प्लेस को डिस्रिस्पेक पूर किया है यहाँ प्लेस के जो रूल से उसे तुमने वाइलेट किया है बस्टर उसे अपनी गन रखने के लिए बोलता है पर वो आदमी कहता है कि अगर मैंने गन नहीं रखी तो क्या करोगे और उस आदमी के हाथ पर बढ़ जाती है इससे वो आदमी अपने आपको ही शूट कर देता है और वो मुर चुका है इसके बाद Buster Krug उसके बारे में गाना लिखता है सब लोग भी चियर करने लग जाते है थोड़ी देर बाद जो आदमी मरा है उसका ब्रदर वहाता है उसका ब्रदर उसे कहता है कि तुमने धोके से उसे मार दिया है और Buster Krug उसे जो situation हुई है यह सब उसे समझाता है अब जो आदमी मर चुका है उसका ब्रदर उसे आमने सामने एक competition के लिए invite करता है यह वही गान की competition होती है और फिर हमें दिखता है कि यह दोनों ready हो जाते है Buster जो होता है उसका बहुत यह अच्छा निशाना होता है बची दूर से उसे भी वह मार देता है जब वह उसे मार देता है तब घोड़े पर और एक आदमी आता है यह जो आदमी होता है यह bounty hunter होता है यानि कि Buster को यह मारने के लिए वो यहाँ आया हुआ होता है फिर यह दोनों फिर से competition के लिए ready हो जाते है Buster फिर हमें कहता है कि हमेशा मुझे ऐसे लोग मिलते रहते है जो यंग होते है और अपने आपको prove करना चाहते है जो आदमी उसे मारने के लिए आया हुआ होता है वो gun चलाता है Buster अपनी जब head दिखता है तो head के आरपार गोली चली गई होती है वो फिर हमसे कहता है कि मुझे पता चल जाना चाहिए था कि ये मुझे दोका देकर मुझे माटा लेगा जब वो मर जाता है तब हमें उसकी soul दिखाई गई है वो गाते गाते heaven तक पहुच जाता है अब हम आ जाते है second story पर second story में एक young man हमें bank की तरब देखता हो दिखता है वो bank में जाता है और उसको वो लूटना चाहता है वहाँ जाकर वहाँ का जो banker होता है उससे वो बात करता है वो बोलता है ये बहुत ही अच्छी bank है वो banker कहता है कि ये पुरी three county में एक बड़ी सी bank है जाओ में पहले shot में देखा था तो इतनी बड़ी भी ये bank नहीं होती वो एक की आदमी वहाँ होता है जो इस bank को protect कर रहा होता है फिर ये young man उसे पुछता है कि कभी तुम rob हुए हो फिर वो खहता है कि एक दो बार लोगों ने कोशिश की थी पर वो इतना successful कभी भी होनी पाए फिर ये young man एक अपनी गन निकालता है और उसे पूरे पैसे देने के लिए बोलता है ये banker फिर नीचे जुकता है नीचे वो shot gun से उसे shoot करने के कोशिश करता है ये young man बच जाता है फिर counter के दुसरे side में young man आ जाता है तब वो देखता है तो वहाँ 3 shot gun होती है वो मर सकता था पर वो old man वहाँ से भाग चुका होता है फिर ये young man भागने लगता है पैसे लेकर वो अपने घोड़े तक जाता है तब ही जो banker था वो उसे shoot करने लग जाता है ये जो banker होता है बहुत ही शातिर होता है इसने अपने आसपास जो pot होते है उसे shield बनाई होती है वो इस young आदमी के पास भागता है और अपनी गन से इसे बेहुश कर देता है नेक सिन में हम दिखता है कि जो young man है वो directly पुलिस के पास है पुलिस उसे sentence सुना रही होती है और उसे अब वो मारने वाले होते है उसके गली में फासी का फंदा होता है ये sentence उसे सुना देते है और फिर वो उससे बुचते है कि तुम अपनी सभाई में क्या बोलना चाते हो या नहीं फिर वो young man बोलता है कि जो banker था उसने fair fight ने लड़ी फिर वो से मारने वाले होते है तभी वहाँ आदिवा से आ जाते है ये सब जो पुलिस होती है इन सब को मार देते है उसमें से एक आदिवार्शी लीटर इस young man को देखता है और फिर वहाँ से हस कर चला जाता ह इसके गले में फासी का बंदा होता है तो बहुत देर तक यही अटका रहता है वहाँ cattle farming करने वाला एक आदमी आता है वो से उस फंदे से चुड़वाता है फिर वो दोनों बात करने लग जाते है वो कहता है कि ये जो farming में करता हूँ इसके लिए मुझे कुछ लोग लगते है मैंने दो लोगों को hire किया था पर season कतम हो गया तो वो भी चले गए मुझे भी किसी आदमी की जरूरत है तो मैं तुम पर trust कर सकता हूँ इसलिए मैं तुम्हें हायर कर सकता हूँ ये जब वो बात कर रहे होते है तभी बहुत सारी police वहाँ आ रही होती है ये देखकर वो cattle farming करने वाला वहाँ से भाग जाता है और ये young man फिर से पकड़ा जाता है इसे फासी के फंदे पर चड़ा जाता है उसके साथ और दो चार लोग होते है उसमें से एक आदमी बहुत ही रोने लग जाता है फिर ये young man उसे बोलता है क्या पहली बार कर रहे हो उसमें भी उसी humor दिखता है जो लोग इसको फासी के फंदे पर देख रहे होते हैं उसमें से एक beautiful lady भी होती है वो दोनों एक दुसरे से हसते है और तभी इसको फासी की सजा हो जाती है और ये मर जाता है ये स्टोरी यही खतम हो जाती है अब थर्ट स्टोरी इस movie में स्टार्ट होती है ये फासी स्टोरी है इसमें एक old man हमें गाड़ी चलाता हो दिखता है ये horse की गाड़ी होती है और इसमें वो एक गाव में आता है इस गाव में आकर वो posters लगाता है कि वहाँ एक वो शो करने वाला है कट बुदलिया का जैसे शो होता है विस तरह से भी उसका stage होता है और उसके लोग यहाँ इकटा हो जाते है जब पड़ी गिरते है तो यहाँ एक आदमी होता है इस आदमी के हाथ पेर कुछ भी नहीं होते है ये फिर उन्हें अलग-अलग स्टोरी सुनाना स्टार्ट कर देता है जो old man था अब वो पैसे इकटा कर रहा है और बहुत सारे पैसे उसे म लगता है अलग-अलग वो जगा जाते है और फिर विंटर आ जाता है विंटर में वैसे भी लोगों को खाने के लिए बहुत सारी चीज़े नहीं होते तो अब उनके पास उतने पैसे नहीं आ रहे होते है बहुत ही कम लोग इसमें इंट्रेस्टेट होते है ये old man होता है उसें बहुत ही कम लोग आये होते है क्योंकि वैसे भी condition adverse होते है तो जादा कुछ पैसे मिल नहीं सकते है ये शो जब खतम हो जाता है तब ये old man गाव में जाता है इस शो में हैन होती है अलग-अलग नंबर स्वाहा लगा होते है ये हैन किस नंबर को हीट करेगी इ बहुत सारे लोग इस पर interested होते है और बहुत सारे कमाई इसमें हो रही होती है ये जब वो देखता है तो इस old man को भी idea आता है कि वो भी ही कर सकता है सब पैसे लगा कर वो अब ये hen buy कर लेता है फिर next scene में में दिखाए गया है कि ये hen और handicapped लड़का ये दोनों गाड़ी मे बेठे हुए है ये गाड़ी फिर रुख जाती है ये गाड़ी जहां रुखे होती है वहाँ एक बड़ी खाई होती है old man वहाँ जाता है एक बड़ा सा पठर उटाता है उसे वो नीचे डाल कर देखता है यहाँ छोड़ी सनधी होती है और एक खाई भी बड़ी होती है इस इस स्टोरी के पहले हमें बहुत ही अच्छी एक कंट्री साइड दिखाई गई है एक रिवर होती है उसके पास एक ओर्ड मैन आ जाता है यह जो ओर्ड मैन होता है यह डॉंकी के साथ जर्नी कर रहा होता है वो जब इस रिवर के पास आता है तो एक शवल निकलता है वहां की जो मिट्टी होती है वो शवल में वो लेता है और एक पॉट में रख देता है पॉट में रखी हुई मिट्टी फिर वो नदी में जाता है और नदी के पानी से उसे साफ करता है वो में फिल्टर करता हो दिखता है और फिल्टर हो जाने के बाद उसे सोना मिलता है इस सोने क वो रखता नहीं, इस सोनों को भी वो बहा देता है, अब वो अलग-अलग जगा इस शवल से मिट्टी निकालता है, और ये प्रोसेस हमेशा दोहरा दरेता है, वो काउंट करता है कि कितने सोने के पार्टीकल्स उसे मिले है, वो उसे अभी भी अपने जेब में नहीं रख रह होता है, अलग-अलग जगा वो खोदता है, और हर जगा मार्क करकर रखता है, जब रात होती है, तो वो अराम करने लग जाता है, नेक्स दिन फिर से जो उसने किया था, वो ही करने लग जाता है, जब उसे भुग लगती है, तो वो एक जाड़ पर चड़ जाता है, वो Mr. Pocket तुम मुझसे बच नहीं सकते, यह Mr. Pocket जो हता है यह आदमी नहीं है, हमें लगता है कि यह पागर आदमी है, पर नेक्स दे फिर से वो खोदने लग जाता है, तब उसे एक बड़ा सा टूकड़ा सुने का मिलता है, और भी वो खोदता है, तो उसे बड़ा सा रोग मिलता ह और बहुत सारा सुना उसे वहाँ मिल रहा होता है, उसे लगता है कि यहाँ कोई तो है, उसे कुछ मुवमेंट सुना ही देती है, और फिर वो जब पीछे देखता है, तो वहाँ एक कवबोई होता है, उसे वो शूट कर देता है, वही बड़ा हुआ होता है, तो वो कवबो वो अपने आपका खैल रखता है, जरह आराम करता है, और बहुत ही अच्छा अब हो हो जाता है फिर हमें दीखता है कि उस गड़े से बहुत सारा सोना वो निकालता है और दो बड़े-बड़े बैक सोना वो वहाँ से निकाल लेता है जिस आदमी को उसने मारा था उस आदमी को गड़े में गार देता है फिर वो बोलता है यह फिर से तुम्हें लेने के लिए आउंगा यानि कि और भी सोना वहा है वो सोना वो लेने के लिए फिर से आएगा इसके बाद हमें दिखता है कि वो जहाँ से आया था वहाँ लोट जाता है यही यह स्टोरी भी खत्व हो जाती है अब हम चलते हैं फिफ स्टोरी के पास स्टोरी स्टार्ट होती है और हम बहुत सारे लोग एक डिनर टेबल पर दिखते हैं यह एक मोटल की तरह जगहा होती है जहाँ सब लोग रह सकते हैं यह सब स्टेंजर होते हैं फिर हमें इंट्रोरी की मैंन क्यराक्टर इसका नाम एलिस होता है एलिस से एक आदमी बात करता है तुमारे निक्स्ट प्लैन कैए है फिर उससे कहती है कि मैं और अब मेरा बरदर ओरेगन जाने वाले है वाव उसका बरदर जो होता है उसका एक फ्रेंड होता है उसके साथ वो बिजनेस स्टार्ट करने वाला होता है यहां में पता चलता है इसके बरदर का जो फ्रेंड है उसकी और एलिस की इन दोनों की शादी होने वाली है यह uncertain होता है यानि कि अब तक इसका बरदर का जो फ्रेंड है वो एलिस से नहीं मिला है नेक सिन में हम दिखता है यह बहुत सारे होरसे स्वेगरा कैटल के साथ एलिस और उसका बरदर अब और एकन के लिए निकल चुके है यो जो सब लोग होते हैं यह जुन में चलते हैं यानि कि कोई भी आकेला ना चल सके और वो सेफ भी रहा है इसलिए वो यह सब कर रहे हilage है फिर Alice के ब्रदर को बोलती है कि जो लोग है वो जरा complain कर रहे है उनके साथ एक डौग होता है जो हमेशा बाग करता रहता है इससे सब लोग को disturb हो रहा होता है तो इसलिए Alice उसके ब्रदर को बोलती है कि सब लोग इसकी complaint कर रहे है वो कहता है कि यह मेरी property है यह कोई भी problem करें पर इसका कोई कुछ भी नहीं कर सकता फिर जब रात होती है तब Alice का ब्रदर हमें खासता हो दिखता है Alice उसके लिए परेशान होती है जब next दिन आता है तब उसका ब्रदर मर चुका होता है यह जब सब लोग चल रहे होते है उसका leader जो होता है वहाँ वो आता है उसे वो sorry वेगरा कहता है इस leader के साथ और एक उसका sidekick टाइप होता है उसका नाम होता है Billy बिली उसे लिए sorry कहता है फिर उससे पूछता है कि तुम अब क्या करने वाली हो आगे जाने वाली हो या पीछे जाने वाली हो वो कहती है कि मैं पीछे जाओंगी वो उसे help करने वाला होता है जब रात होती है तब Alice इस बिली के पास एक problem लेकर आती है Alice बिली को कहती है कि यह जो boy है इसको मेरे ब्रदर ने 400 डॉलर्स वो से देगा ऐसा उसने उससे वादा किया था अब वो मुझसे पैसे मांग रहा है पर मेरे पास कुछ भी पैसे नहीं है उसका जो ब्रदर होता है उसके pocket में सब पैसे होते है और उनोंने अभी अभी उसको ब्रदर को गार दिया है और इसके बाद उनोंने बहुत सारा travel किया है वो वापस भी नहीं जा सकते है और अगर वो वापस चले भी गए तो वहाँ कुछ साइन वेगरा कुछ भी नहीं है जिससे वो उसके ब्रदर को ढूंड सकते है फिर यह बिली उसे कहता है कि मुझे जरा वक्त दो एक दो दिन में सोचता हो और फिर उसे क्या कहना है यह हम decide करेंगे नेक्स दिन जब बिली उसके पास आता है तो बिली कहता है यह जो डॉग है सब को disturb कर रहा है कि क्या यह तुम्हारे डॉग है तो फिर एलिस कहती है यह मेरा डॉग नहीं है मेरे ब्रदर का था तो फिर बिली को बहुत अच्छा लगता है कि अब यह डॉग इसको मार सकता है बिली फिर उस डॉग को दूर लेकर जाता है उसे shoot करनी कोशिश करता है पर वो डॉग वहाँ से भाग जाता है नेक्स रात फिर से एलिस बिली के पास आती है उसे कहती ही कि मेरा जो बॉई है उसे अभी के अभी पैसे चाहिए वो आगे नहीं जा रहा फिर बिली कहता है कि उसको जो पैसे प्रामिस करेगी थे वो तूसे चाहिए यह कुछ वो गलत नहीं कर रहा एलिस के पास अब प्रॉलम होती है कि अगर वो बॉय उसे छोड़ कर चला गया तो उसका एक आडल स्वेकरा वो कैसे उसके साथ लेकर जाएगी तो बिली फिर ओफर करता है कि मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हूँ मैं और मेरा बाटनर आगे पीछे करकर तुम्हें ओरेगन तक पहुचा सकते हैं तो उसे कहता है कि मुझे दो दिन दो मैं इस पर ज़रा सोचता हूँ और कुछ सोलूशन में इस पर निकालूँगा फिर हमें दिखता है कि बिली और उसका पार्टनर जो होती है वो एक दुसरे से बात कर रहे होती है बिली उसे कहता है कि मैं सोच रहा हूँ कि मैं अभी सेटल हो जाओ वो एलिस से शादी करने के लिए प्रोबोजल देने वाला होता है उसका पार्टनर उसे कुछ भी नहीं बोलता वो इस पर एगरी भी नहीं करता और कुछ डिनाई भी नहीं करता वो फिर एलिस को आकर बोलता है मैं तुम्हें जो भी बता रहा हूँ यह बहुत ही रिस्पेक्स से मुझे तुम्हें बताना है वो फिर कहता है कि तुम्हारा जो बोला है उसे बहुत सारे पैसे तुम्हें देने है तो यह पैसे में दे सकता हो फिर वो उसे शादी के लिए प्रोबोजल देता है वो से उतना response नहीं दे रही होती है फिर वो और भी कहता है वो कहता है कि मेरा जो partner है उसने शादी नहीं किया वो अभी तक हम लोगों के साथ फिरता रहता है वो अब old हो चुका है उसके खयाल रखने के लिए कोई भी नहीं है वो जमीन पर सोता है और हमारे साथ ही रहता है तो ऐसी life मुझे नहीं चाहिए अगर हम शादी कर लेंगे तो हमें बहुत सारी land भी मिल जाएगी हम दोनों farm कर सकते है settle हो सकते है इस पर फिर वो सोचने के लिए वक लेती है जब next दिन होता है अपना answer नहीं बताया होता तो फिर से वो उसे पास जाता है वो उसे कहता है कि अगर तुम्हें गलत लगा होगा तो वो sorry उसे कह रहा होता है फिर Alice उसे कहती है कि मैं तुम्हारा proposal एकसेप्ट करती हूँ वो उसे कहती है कि मैं मेरे ब्रदर के साथ रहती थी पर मुझे कभी भी इतना safe नहीं लगा है जब भी मैं तुम्हारे साथ रहती हूँ तो मुझे बहुत ही safe लगता है फिर वो अपने partner को कहता है कि अब हम दोनों शादी कर लेने वाले है रात में ये दोनों Billy और Alice दोनों जब बात कर रहे होते है तो अपने ब्रदर के बारे में Billy को कहती है वो कहती है कि मेरे ब्रदर को हमेशा कुछ चीज़े certain ही लगती थी जो भी ये business वो अपने friend के साथ करने वाला था वो ज़रा बड़ा चड़ा कर बोल रहा था ये true होगा ऐसा भी उसे नहीं लग रहा था वो एक failure था उसे बता रही होती है वो फिर कहती है कि मैं कभी भी इतनी certain मैंने feel नहीं किया है फिर Billy भी कहता है कि जो uncertainty है वो बहुत याच्छी होती है ये हमें life में आगई लेकर जाती है इसमें कुछ भी गलत वेगरा कुछ नहीं है नेक सिन में हम देखते है कि Billy का जो partner होता है वो देखता है कि Alice वो आ नहीं है Alice कई घोड़े पर चली गई होती है तो घोड़े के पेरी के निशान देखकर उस direction वो निकल जाता है बहुत दूर Alice उसके dog के पास होती है जो dog बच चुका था वो वहाँ उसके पीछे भागता भागता आ चुका है वो उसे देखकर बहुत ही खुश होती है Billy का partner फिर कुछ आदिवासी लोगों को दिखता है वो Alice को उतरने के लिए बोलता है और एक peace sign उस आदिवासी को देता है पर वो आदिवासी उस पर अब हमला करने वाला होता है फिर वो उसे चुपने के लिए बोलता है वो से कहता है यहाँ बहुत सारे गड़े हैं जिसमें वो लोग गिर कर मर सकते हैं तो मैं इसका advantage लेने वाला हूँ मैं इन्हें बड़ी fight दे सकता हूँ फिर वो उसे गन देता है कि अगर मुझे कुछ हो गया तो तुमें अपने आपको मार डालना है वो इसके लिए ready नहीं होती फिर वो उसे कहता है कि अगर उन लोगों ने तुमें पकड़ लिया तो तुमारे साथ वो बहुती बुरी-बुरी चीजे करेगे इसे अच्छा तुम खुद से suicide कर लो फिर बिली का partner बहुत सारे लोगों से लड़ता है बहुत सारे लोगों को मार भी देता है वो आदिवासी जब वापार जा रहे होते है वो आदिवासी वापार जाने लग जाते है इसमें इसे एक जिन्दा होता है और वो बिली के पास आता है बिली के partner को उसने मार दिया ऐसा Alice को लगता है Alice फिर अपने आप कोई गोली मार देती है बिली का partner जोता है जिन्दा होता है उस आदिवासी गों मार देता है वो आल उसको देखता है और उसे बहट बुरा लगता है यहीं यह स्टोरी भी खतम हो जाती है अब लास्ट स्टोरी, six स्टोरी पर हम चलते हैं इस स्टोरी में होस के जो बग्गी होती है उसमें 5 लोग शफर कर रहे होते हैं इसमें से 2 आदमी होते हैं वो पार्टनर्स होते हैं वो दोनों Bounty Hunters होते हैं पर ये जो बाकी 3 लोग हैं इनने पता नहीं है एक औरत होती है एक फ्रेंच मैन होता है और एक जंगली आदमी उनके साथ होता है ये जब गाडी चल रहे हो थी है तो उसके जो वाइफ थी उसकी और उसकी भाषा दोनों अलग अलग थी फिर वो एक साथ रहते थे उनकी सेक्सलाइब भी वो डिसकस करता है पर बोलता है यहाँ एक लेडी है इसके सामने में डिसकस नहीं कर सकता उसमें सिर्फिर एक आदमी पुछता है क्या तुम उससे प्यार करते थे और हो कहता है कि उसकी language और मेरी language अलग थी तो मुझे पता ही नहीं कि वो क्या करती थी पर जब मैं उसके facial expression देखता था तो मुझे पता जल जाता था जो सब लोग होते हैं कई भी वो रह रहे हो कोई भी उनकी भाषा हो पर भी वो वो same ही होते है उसमें वो lady होती है तो वो बोलती है कि लोग same नहीं होते लोग अलग-अलग होते है वो बहुत ही uptight होती है वो बोलती है कि मेरा जो husband है वो एक university में बढ़ा था वो भी literaturevery काम करता है तो वो बताता है कि लोग same नहीं होते है बहुत सारे लोगों में types होते है वो अपने husband से मिलने जा रही है यह उन्हें बताती है जो फिर फ्रेंच man होता है तो फिर वो उससे कहता है कि क्या तुम दोने एक दूसरे से पैयर करते हो वो कहती है अफकोस हम दोनों से एक दूसरे से पैयर करते है उन दोनों का डिवास हो चुका होता है और दो दिन से बाद वो इससे मिलने जा रही होती है फिर फ्रेंच man उसे कहता है कि वो तुम से पैयर नहीं करता होगा हर आदमी की पैयर की जो definition होती वो अलग-अलग होती है वो यह सुनने के लिए ready नहीं होती है तो फ्रेंच man कहता है कि तुमने ही बताया कि तुमारा husband एक प्रोफेसर था वो एक बड़ा आज में था तो उसकी पैयर की definition अलग है तुम उससे पैयर करती थी तो इसी compassion को वो एक वापस करने के लिए तुम से थोड़ा सा पैयर जदा देता होगा अब तुम तीन साल बाद उसके मिलने जा रही हो तो यह same नहीं होगा वो फिर उसे बुचता है कि तीन साल तक तुम कहा रही फिर वो कहती है कि मेरी daughter और सनी लॉग के साथ मेरे ही थी वो कहता है कि तुम उस पर बोज बन चुकी थी वो कहती कि मेरी बेटी ने मुझे कभी यह सा नहीं कहा वो कहता है वो frenchman कहता है पर एसा ही होता है यह सब बाते बहुत ही real उसके लिए हो जाती है और उस लेडी को heart attack की तरह शास लेने में जरा तकलिफ आने लग जाती है ये देखकर वो सब लोग कहते हैं कि हमें गोड़ा रोक देना चाहिए पर जो हमें bounty hunter दिखाये गए वो बोलते हैं कि जो हमारा गोड़ा चलाने वाला है वो कहीं भी रुकने नहीं वाला इस औरत को फिर जरा साथ आने लग जाती है थोड़ी देर बाद नॉर्मल में आ जाती है फिर फ्रेंजमेन उसे पूछता है कि ये गोड़े वाला क्यों नहीं रुक रहा फिर वो bounty hunter उनका professional से सुनाते है ये जो गोड़े वाला होता है उसको भी उन्होंने कैदी बनाया होता है उसको turning नहीं कर दे और पूरे life तक उनका वो साथी बन जाता है ये जो bounty hunter होता है ये बोलता है कि हम जो discussion कर रहे थे तो इसमें मुझे लगता है कि सिर्फ दो type के लोग होते है जिन्दा ये मूर्दा ये bounty hunter ही है तो इसे के बारे में बोल रहा होता है bounty hunter उसे कहता है कि जब भी मैं उन्हों को मारता हूँ तो मेरा partner उन्हें story सुनाता है वो अपने आपको इस story से distract कर लेते हैं और फिर मैं उन्हें मार देता हूँ फिर वो कहता है कि जब यूमें लोगों को मारता हूँ तो उनके last follow में वो एक sense बनाने की कोशिश करते हैं उनकी life क्या थी और उन लोगों ने उनकी life में क्या एक हासिल क्या है ये वो ढूंड रहे होते हैं एक divine power को वो ढूंटे रहे जाते हैं फिर वो औरत उसे पुछती है कि क्या उन्हें वो मिलता है वो कहता है कि मुझे क्या पता मैं तो बाउंड अंडर हूँ वो नीचे गिराते हैं ये सब ये देखकर बहुत ही डर जाते हैं फिर बाउंड ये अंडर आराम से होटेल में चले जाते हैं ये तीनों लोग जो होते हैं ये बहुत ही डर हूँ होते हैं फिर भी इनके पास कुछ आप्शन नहीं होता तो ये डोर बन कर लेते हैं और होट बनती जाती है बहुत ही अच्छी मूवी है आपको देखना है तो आप देख सकते हो अगर आपको मेरा explanation अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा subscribe भी कर दीजे और bell और notification icon भी दबा दीजे यानि कि अगर मैं नई movie अपलोड करूँगा तो आपको इसकी notification आ जाए फिर से हम मिलेंगे next movie के साथ